स्टूडेंट्स, आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है lysosome. Lysosome एक ग्रीक वर्ड है जिसका मीनिंग है lyso means digestive and soma means body. It means इस तरीके के कोशिकांग हैं जो डाइजेशन से रिलेटेड है। इन कोशिकांगों की खोज सर्वप्रथम डी डुबे ने 1955 में की थी। lysosome अधिकतर एनिमल सेल्स में व कुछ प्लांट सेल के कोशिका द्रव्य में <clears throat> पाई जाने वाली छोटी झिल्लीबद्ध वेसाइकल लाइक स्ट्रक्चर्स हैं। इनमें जल अपघटनीय एंजाइम मीन्स हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स मिलते हैं। इनका मुख्य कार्य बृहद जैविक अणुओं का इंटरसेलुलर डाइजेशन है। इन ऑर्गेनल्स को सुसाइडल बैग भी कहा जाता है क्योंकि इनमें जो एंजाइम्स होते हैं अगर इसकी जो मेम्ब्रेन रप्चर हो जाए तो वो एंटायर सेल और सेल ऑर्गेनल्स का डाइजेशन कर सकते हैं। Lysosome endoplasmic reticulum, Golgi apparatus अथवा दोनों से मिलकर उत्पन्न होने वाली संरचना है। जंतु कोशिकाओं में lysosome अधिकतर जो सीक्रेशन करने वाली सेल्स हैं जैसे लीवर हुआ, अग्नाशय, वृक्क, स्प्लीन आदि की कोशिकाओं में अधिक संख्या में मिलते हैं। अब बात करें हम इसकी आकृति एवं आकार की। सामान्यतः lysosome गोलाकार संरचनाएँ होती हैं, किंतु कुछ पादपों की जड़ों की विभज्योतकी कोशिकाओं में ये अनियमित आकृति के हो सकते हैं। इनका जो डायमीटर होता है एवरेज वो 0.4 टू 0.8 माइक्रोन होता है। लेकिन मैमल्स में जो वृक्क कोशिकाएं उनमें इनका व्यास इससे ज़्यादा अधिक हो सकता है। ये लिपोप्रोटीन द्वारा निर्मित इकाई कला यूनिट मेम्ब्रेन से घिरी हुई डेंस स्ट्रक्चर होती हैं। इनमें भरे हुए सघन पदार्थ में विभिन्न हाइड्रोलाइटिक एंजाइम उपस्थित होते हैं जैसे एसिड फॉस्फेटेज तथा अन्य हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स। Lysosome एक सिंगल मेम्ब्रेन या यूनिट मेम्ब्रेन के द्वारा घिरा हुआ होता है। रासायनिक संरचना में यह कला प्लाज्मा झिल्ली के समान लिपोप्रोटीन द्वारा निर्मित परत होती है। इस झिल्ली द्वारा घिरी हुई जो डेंस स्ट्रक्चर होती है उसमें देखें तो उसको हम क्या है आउटर जोन और सेंट्रल रीजन में डिवाइड कर सकते हैं। जो आउटर रीजन होता है वो बहुत ही ज़्यादा डेंस होता है बजाय सेंट्रल रीजन के। इसमें के केंद्र की कणिका में पदार्थ युक्त भाग में गुहिकाएँ एवं रिक्तिकाएँ पाई जाती हैं। Lysosome कोशिकीय पाचन क्रिया की विभिन्न अवस्थाओं में पॉलीमॉर्फिज्म प्रदर्शित करते हैं, अर्थात विभिन्न रूपों में पाए जाने वाले पदार्थ भी भिन्न हो सकते हैं।
अब हम बात करते हैं lysosome के टाइप्स के बारे में। विभिन्न कार्यों को संपन्न करने के लिए प्राइमरी lysosome विभिन्न प्रकार के पदार्थों जिनका कि कोशिका द्वारा पाचन होता है से जुड़कर बहुरूपी संरचनाएं बनाते हैं। ये निम्न प्रकार की होती हैं, जैसे डायग्राम में दिखाया गया है। प्राइमरी lysosome ये छोटी थैलीनुमा गोल्जी उपकरण से बडिंग द्वारा निर्मित क्या है, संरचना है, जिनमें स्टोरेज जिन्हें स्टोरेज ग्रेन्यूल भी कहा जाता है। इनके निर्माण में सर्वप्रथम इनमें पाए जाने वाले एंजाइम्स का संश्लेषण कणिका में मीन्स आर ई आर से जुड़े हुए राइबोसोम में होता है। वहाँ से एंजाइम गोल्जी क्षेत्र में प्रविष्ट होते हैं, जहाँ पर एसिड फॉस्फेटेज अपक्रिया होती है। अब इसके बाद दूसरा टाइप है इसका सेकेंडरी lysosome. इनमें डाइजेस्टिव वैक्यूल्स अथवा इन्हें हेट्रोफेगोसोम भी कहते हैं। ये कोशिका में होने वाली सक्रिय क्रियाओं जैसे फैगोसाइटोसिस तथा पिनोसाइटोसिस द्वारा आने वाले एक्स्ट्रा सेलुलर जो सब्सटेंस हैं जो कि प्लाज्मा झिल्ली द्वारा घिरे रहते हैं तथा जिन्हें फैगोसोम व पिनोसोम कहते हैं, उनके प्राथमिक lysosome के साथ संलग्न होने के उपरांत बनने वाली संरचना है। इन्हें द्वितीयक lysosome कहा जाता है। इन झिल्ली आबद्ध कार्यों में उपस्थित भारी पदार्थों का पाचन प्राथमिक lysosome में पाए जाने वाले हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स द्वारा होता है तथा वे सरल पदार्थों में कन्वर्ट कर दिए जाते हैं। वहाँ से ये झिल्ली द्वारा बाहर आकर कोशिका द्रव्य में समावेशित हो जाते हैं तथा विभिन्न प्रकार की उपापचयी क्रियाओं में काम में लिए जाते हैं। इसके पश्चात तीसरा टाइप है रेजिडुअल बॉडी, जिनको अपशिष्ट काय कहते हैं। द्वितीयक lysosome में कुछ एंजाइम्स की कमी के कारण पूरे पदार्थ का पाचन नहीं हो पाता तथा कुछ अपचित पदार्थ भी रह जाता है। ऐसे lysosome रेजिडुअल बॉडीज कहलाते हैं। अमीबा जैसे जंतुओं में ये बॉडी कोशिका से बाहर एक्सोसाइटोसिस द्वारा बाहर निकाल दी जाती है, किंतु कुछ कोशिकाओं में ये अपशिष्ट काय लंबे समय तक कोशिका में उपस्थित रहते हैं तथा एजिंग का कारण बनते हैं। ऐसा माना जाता है मनुष्यों में ये अपशिष्ट काय विभिन्न रोगों जैसे फीवर, हेपेटाइटिस, हाइपरटेंशन तथा अन्य हार्ट डिजीज को उत्पन्न करते हैं। फोर्थ टाइप है ऑटोफेजिक वैक्यूल्स, जो है वक्षी रसदानी। इन्हें साइटोलाइसोसोम या ऑटोफेगोसोम्स भी कहते हैं। ये वे lysosome हैं जिनके द्वारा विशिष्ट परिस्थिति में कोशिका अपने पुराने अथवा क्षतिग्रस्त अवयवों का पाचन करती है, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया तथा अंतःप्रतिबी जालिका के टुकड़ों का पाचन। यह क्रिया ऑटोफैगी कहलाती है, जिसमें कोशिका स्वयं अपने घटकों को नष्ट करती है। तो ये क्या है, lysosome के डिफरेंट टाइप्स थे जो डायग्राम में अपने functions को परफॉर्म करते हुए दिखाए हुए गए भी हैं। अब बात करते हैं हम इसके केमिकल नेचर के बारे में। Lysosome में मुख्य रूप से हाइड्रोलाइटिक एंजाइम पाए जाते हैं। बहुत सी प्लांट जो रूट सेल्स हैं या फंगल हैं, लीवर, किडनी तथा जो अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं उनमें भी lysosome में एसिड फॉस्फेटेज पाए जाते हैं, किंतु lysosome में माइटोकॉन्ड्रिया में पाए जाने वाले ऑक्सीडेटिव एंजाइम्स का पूर्ण अभाव होता है। Lysosome में विभिन्न प्रकार के जल अपघटनीय एंजाइम्स पाए जाते हैं, जिनमें है मेन है phosphatase, nucleases, proteases, glycosidase, sulphatase and lipase. तो ये lysosome की केमिकल नेचर थी और उसमें पाए जाने वाले विभिन्न एंजाइम्स थे। अब बात करें lysosome की उत्पत्ति के बारे में, तो यह प्रमाणित हो चुका है कि lysosome की उत्पत्ति गोल्जी एपरेटस द्वारा स्रावण की क्रिया के दौरान गोल्जी झिल्ली द्वारा होती है। अब हम बात करते हैं lysosome के functions के बारे में। Lysosome बहुत सारे functions को क्या है सेल में परफॉर्म करता है, जिसमें जो मेन फंक्शन है वो कुछ इस तरीके से है। डाइजेशन ऑफ इंट्रासेलुलर पार्टिकल्स, कोशिका में मिलने वाले पोषण की अनुपस्थिति मतलब स्टारवेशन की स्थिति में lysosome स्वयं कोशिका का पाचन कर देते हैं। इनमें उपस्थित एंजाइम कोशिका में संचित प्रोटीन, लिपिड्स तथा कार्बोहाइड्रेट का पाचन करते हैं। इसके अलावा छोटे जो भी जीव होते हैं उनमें फैगोसाइटोसिस के थ्रू जो फूड पार्टिकल्स का इंटेक किया जाता है उससे अटैच होकर lysosome डाइजेशन का भी काम करता है। एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन, lysosome जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं उनको सीक्रेट करके और जो फूड वैक्यूल है उसमें क्या है उनको विस्तृत कर देता है, जिससे उसका क्या है पाचन हो जाता है। मृत कोशिकाओं में हटाने में सहायक है रिमूवल ऑफ डेड सेल। जैसे रक्त में उपस्थित डब्ल्यूबीसी जब किसी जीवाणु को ग्रहण करती है तो उसमें उपस्थित lysosome की झिल्ली टूट जाती है तथा निकलने वाले एंजाइम संपूर्ण कोशिका को क्या है पाचन कर देते हैं। फर्टिलाइजेशन में lysosome हेल्प करता है। कैसे? निषेचन की क्रिया के समय जो स्पर्म होता है तो उसका हेड होता है, उसके ऊपर एक्रोसोम जो कैप होता है वो बेसिकली क्या है, एक जाइंट lysosome होता है, उसमें मिलने वाले एंजाइम प्रोटीएज, एसिड फॉस्फेटेज तथा हाइलोरोनिडेज एंजाइम पेनिट्रेशन में हेल्प करते हैं। इसके अलावा बीजों के अंकुरण में भी हेल्प करता है। बीजों के अंकुरण के समय बीजों में संचित जो भोज्य पदार्थ है वो नवांकुर को उपलब्ध कराने का कार्य lysosome में उपस्थित एंजाइम्स का होता है। एक एनिमेशन वीडियो के द्वारा मैंने lysosome का फॉर्मेशन, उसकी स्ट्रक्चर और उसके कुछ functions को दिखाया है इसमें। देखिए ये हमारी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, इसमें different kind kinds of enzymes का फॉर्मेशन होता है जो ट्रांसपोर्ट वेसाइकल के थ्रू गोल्जी बॉडी में को ट्रांसपोर्ट कर दी जाती है। गोल्जी बॉडी के थ्रू लाइसोसोम्स का फॉर्मेशन होता है। ये देखिए फैगोसाइटोसिस के थ्रू सेल ने एक्स्ट्रा जो सेलुलर पार्टिकल्स हैं उनका इंटेक किया फैगोसाइटोसिस के थ्रू, उससे lysosome क्या है अटैच हुआ और उसने उसका क्या है डाइजेशन कर दिया। मैं आशा करता हूँ आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। धन्यवाद।